नमस्कार, आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का Daily Round-up शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। हिरासत में लिए गए रोहिंग्याओं को निर्धारित प्रक्रिया के बिना म्यांमार प्रत्यर्पित नहीं किया जाएगा, कहना है सुप्रीम कोर्ट का। बीजापुर मुठभेड़ के बाद अगुआ सीआरपीएफ के जवान को नक्सलियों ने किया रिहा। टीएमसी ने बंगाली संस्कृति को खत्म किया, बीजेपी की भी वही कोशिश, कहना है सीपीएम नेता सुजन चक्रवर्ती का। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में लगातार तीसरे दिन भी रिकॉर्ड एक लाख बत्तीस हजार नए मामले सामने आए। सुप्रीम कोर्ट ने बृहस्पतिवार को कहा कि जम्मू में हिरासत में लिए गए रोहिंग्याओं को निर्धारित प्रक्रिया का पालन किए बिना म्यांमार प्रत्यर्पित नहीं किया जाएगा। प्रधान न्यायाधीश एस ए बोबडे की अध्यक्षता वाली एक पीठ ने उस याचिका पर यह आदेश पारित किया जिसमें जम्मू में हिरासत में लिए गए रोहिंग्या शरणार्थियों को तुरंत रिहा करने और उन्हें म्यांमार प्रत्यर्पित करने से रोकने के लिए केंद्र को निर्देश देने के लिए अनुरोध किया गया था। केंद्र ने इससे पहले याचिका का विरोध करते हुए कहा था कि भारत अवैध प्रवासियों की राजधानी नहीं बन सकता। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता की तरफ से पेश अधिवक्ता प्रशांत भूषण ने कहा कि रोहिंग्या बच्चों की हत्याएं कर दी जाती हैं और उन्हें यौन उत्पीड़न का सामना करना पड़ता है तथा म्यांमार की सेना अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानूनों का पालन करने में भी नाकाम रही है। छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित सुकमा और बीजापुर जिले के सीमावर्ती क्षेत्र में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ के बाद से अपहृत केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवान राकेश्वर सिंह मनहास को नक्सलियों ने रिहा कर दिया है। पुलिस अधिकारी ने इसकी जानकारी दी है। बस्तर क्षेत्र के पुलिस महानिरीक्षक सुंदर राज पी ने बृहस्पतिवार को यहां बताया कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के कोबरा बटालियन के जवान राकेश्वर सिंह मनहास को नक्सलियों ने रिहा कर दिया है। सुंदरराज ने यह भी बताया कि 3 अप्रैल को सुकमा और बीजापुर के सीमावर्ती क्षेत्र के अंतर्गत जोनागुड़ा और टेकलगोड़ियम गांव के जंगल में सुरक्षा बलों की नक्सलियों के साथ मुठभेड़ हुई थी। उन्होंने बताया कि मुठभेड़ के बाद से सीआरपीएफ के 210 कोबरा बटालियन के आरक्षक राकेश्वर सिंह मनहास के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिली थी। उन्होंने बताया कि आरक्षक राकेश्वर सिंह मनहास की जानकारी के लिए लगातार खोजी अभियान चलाया जा रहा था तथा क्षेत्र के ग्रामीण, सामाजिक संगठन, स्थानीय जनप्रतिनिधि और पत्रकारों के माध्यम से मनहास के संबंध में जानकारी ली जा रही थी। पश्चिम बंगाल में सीपीएम के नेता सुजन चक्रवर्ती का कहना है कि ममता बनर्जी के राज में तृणमूल कांग्रेस ने बंगाली संस्कृति को खत्म करने का काम किया है, बीजेपी की भी वही कोशिश है। उन्होंने यह भी कहा कि पहले बंगाल में चुनाव एक उत्सव होता था, मगर अब इसमें बल प्रयोग और पैसे का जोर चल रहा है। सुनिए वरिष्ठ पत्रकार Bhasha Singh से उनकी बातचीत।
दल बदल अब समझते हैं तो from this party to that party, वो बंगाल में कभी थे नहीं,
जी। पहले नहीं था।
कभी नहीं, नहीं थे। Fifties, sixties, seventies, eighties, nineties कभी नहीं थे। During the Left Front government, many of the panchayats were against the Left Front government of the opposition. Many of the municipalities, including Calcutta Corporation, was run by the opposition. These days, you, you are not allowed to function in any form against the government. May it be elected something, may it be some club-oriented organization, societies, whatever it may be. You are to be only with the ruling party. Media also is being managed that way. The same as it is in, in the national level. The medias are propagating very wrongly for in favor of Modi ji.
Hmm, hmm, hmm.
Here the same thing. Even the media persons have no right or no courage or no scope to question the chief minister in an issue which chief minister is not, uh, interested. You, you can talk to those subjects only in which the chief minister is interested.
मतलब जो उनको पसंद है खाली उसी से।
Only, only, only. जहाँ उनको पसंद होता है, पसंद नहीं होगा तो होगा नहीं. In Delhi. So some sort of anti-democratic, fascistic in nature is functioning. Along with this is the agriculture, industry, the job scope and opportunity. This also are getting destroyed. So it's a big issue.
Bengal का स-, कल्चर, बंगाल की संस्कृति पर कितना बड़ा खतरा आपको लगता है इस समय की राजनीति में?
बहुत खतरा आता है।
The mentality.
This is, this is, this is getting lost these days. The way the media also is propagating issues like quarrel between Shobhan or Baishakhi or between Baishakhi and Ratna. Is it a culture of Bengal?
No, certainly not.
No. So, so these are getting lost by the ruling dispensation of either the state or the center.
Hindu मुसलमान जिस तरह से पोलराइज हो रहा है, जिस तरह से पोलराइज करने की कोशिश हो,
The way it was never so. It was never so. In Bengal, even after the partition, Though primarily there were some seats owned by either Jan Sangh or Muslim League in 52, in 57, etc., etc. But increasingly, the people of Bengal and particularly the, the left in particular, they created a situation where there was no single seat of Jana Sangh or BJP in West Bengal, neither a single seat of Muslim League. So this division in line of religion or in line of whatever you can call um, divisions, these were getting off increasingly. But for last years, since she started meeting with Inshallah, of, for no reason, and now they start with Jai Shri Ram, of no reason. And now she is in one meeting talking of Inshallah, the other meeting she is uh, Chandipat. So thereby, if the ruling party or the persons in power, they are involved in such sort of activities, that is no good sense, that is no culture of Bengal. Neither that being preached by the BJP in Delhi or by that preached by Trinamool in Bengal. So they are trying to destroy Bengal economically, culturally, politically, something which shall have to be stopped by all people united. And that is what we Samyukt Morcha is trying to do.
What are the chances of Sanyukt Morcha? How you are getting the response?
That is the only chance.
Are the getting a response from the people?
Fine. Very good response from the core of the people's heart. Very good response. Very good. They are now fed up with how the Trinamool is functioning. And now increasingly, primarily they are thinking of that uh, to get rid of Trinamool, it can be BJP. Now they are uh, convinced that BJP is uh, no better than uh, Trinamool, rather worse. They're seeing that the Trinamool's leader today and the BJP's leader tomorrow. The same thing, with the same culture, with the same uh, thrust of power, thrust of money. Either it is for lumpen economy or it is for Adani Ambani. What for for the people?
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 9 अप्रैल को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में लगातार तीसरे दिन भी कोरोना के रिकॉर्ड एक लाख इकतीस हजार नौ सौ अड़सठ नए मामले दर्ज किए गए हैं और 780 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित इकसठ हजार आठ सौ निन्यानवे मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में उनहत्तर हजार दो सौ नवासी मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में सभी राज्यों में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामले महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटों में छप्पन हजार दो सौ नए मामले दर्ज किए गए हैं और तीन सौ छिहत्तर मरीजों की मौत हुई है। साथ ही छत्तीसगढ़ में भी दस हज़ार से ज़्यादा नए मामले सामने आए हैं और चौरानवे मरीजों की मौत हुई है। महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के साथ साथ उत्तर प्रदेश, दिल्ली और कर्नाटक में कोरोना के मामले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश में 24 घंटों में आठ हज़ार चार सौ चौहत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं। दिल्ली में सात हज़ार चार सौ सैंतीस मामले दर्ज किए गए हैं और कर्नाटक में छह हज़ार पाँच सौ सत्तर नए मामले दर्ज किए गए हैं। देश में अब कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ तीस लाख साठ हजार पाँच सौ बयालीस हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख सड़सठ हजार छह सौ बयालीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में रिकवरी रेट घटकर इक्यानवे दशमलव दो एक फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से एक करोड़ उन्नीस लाख तेरह हजार दो सौ बानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर सात दशमलव पाँच शून्य फीसदी यानी नौ लाख उन्यासी हजार छह सौ आठ हो गई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।